तो hey guys welcome back to my YouTube channel. तो आज इस वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा, बताऊंगा कि how you can find a good job और Student के लिए क्या क्या जॉब अवेलेबल है जो ईजिली Student कर सकते हैं। वैसे मैंने बहुत सारी जॉब जॉब के लिए देखी वीडियो यूट्यूब पर, बहुत लोग बना रहे हैं वीडियो जिनके फॉलोवर में भी उनके सब्सक्राइबर भी लाखों में है, बट जो वो बोलते हैं सही है, बट इतना आपको knowledge मेरे हिसाब से नहीं मिलती जितनी आपको मिलनी चाहिए। बाकी अगर आपको UK में जॉब ढूंढनी है तो जॉब ढूंढना कोई यार बहुत बड़ी बात नहीं है UK में। आप फर्स्ट ऑफ ऑल internationalstudent को कभी भी कोई जल्दी नहीं करनी चाहिए। मैं जैसे ही बताता हूँ पहले वीडियो में भी, आराम से डिसीजन लो, हर चीज़ आराम से करो। और जैसे कि अगर आपको अप्लाई करना है ऑनलाइन, तो ऑनलाइन बहुत सारी वेबसाइट है। तो जैसे कि आप लोग देख रहे थे मैं वीडियो बाहर बनाने गया था, बट बाहर कुछ मौसम मेरे को ठीक नहीं लगा, थोड़ा ठंडा भी था और मेरे जैसे रिफ्लेक्शन पड़ रहा था, तो मैंने सोचा वापस घर जाता हूँ और वीडियो कंप्लीट कर। बेसिकली इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि how you can find a good job और Student के लिए क्या क्या जॉब्स अवेलेबल हैं और कैसे आपको जॉब अप्लाई करनी है और कैसी मतलब आपके लिए जॉब जो कि ग्रोथ आगे कर सके। और पहले मैं बताना चाहूँगा आपको कि जैसे कि मैं थोड़ा सा एक्टिव हूँ नहीं अपने यूट्यूब चैनल पे, तो अब मैंने सोचा कि थोड़ी मैं यूट्यूब वीडियोस बनाऊँगा और मैं स्टार्टिंग कर रहा हूँ जिससे कि how to find a job, और इसके बाद मैं करूँगा how to find accommodation और how to like get C B T licence, how to get provisional licence, how to register for G P. So आप अगर प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो, आगे सपोर्ट करो। और अगर आपको कोई फेवर चाहिए, जैसे कि आपको किसी टॉपिक पे वीडियो बनवानी है जिस चीज़ की आपको knowledge नहीं है और आप, तो मैं research करके दो चार मतलब जो मेरे फ्रेंड्स हैं उनसे पूछ के, और भी लोग हैं, मैं सर्च करके उस पर मैं एक वीडियो बना सकता हूँ। और अगर आपके पास कोई अच्छा सजेशन है मेरी वीडियो देखने के बाद और आपको लगता है ये नहीं ऐसे होना चाहिए, तो आप प्लीज़ कमेंट बॉक्स में मेरे को बताइए और मेरी भी हेल्प होगी और बाकी जो स्टूडेंट्स हैं उनकी भी हेल्प होगी। तो टाइम वेस्ट ना करते हुए मैं स्टार्ट करता हूँ कि जैसे कि हम स्टूडेंट्स इंडिया से आते हैं UK, तो हमें मेन कंसर्न होता है हमारे ग्रोसरी, हमारा रेंट और हमारा ट्रांसपोर्टेशन का खर्चा कैसे निकालना है। ये तो है नहीं कि आप जैसे कि फर्स्ट डे UK में आएंगे, आपकी सेकंड डे या आपकी आप जाओगे आपकी जॉब लग जाएगी। आपके पास ऑप्शंस हैं, आप अप्लाई करिए ऑनलाइन, जैसे कि टोटल जॉब्स हैं, इंडीड है, लिंक्डइन है, इन पे आपको अकाउंट बनाना है और आपको अपना सीवी अपलोड करना है। और जैसे भी जितने भी ये टेस्को, लिडल, अल्डीज, एल्डीज एंड जितने भी ग्रोसरी स्टोर्स हैं और मैकडोनल्ड, सबवे, आप इन सब में अप्लाई करिए। क्योंकि ये नहीं है कि अगर आप अप्लाई करोगे तो आपको नेक्स्ट डे आ जाएगा, बट आप अप्लाई करोगे तो आपको इन फ्यूचर ऑब्वियसली वहाँ से कोई रिवर्ट आएगा और आपके लिए अच्छा होगा। और बेसिकली है कि आते आपको जॉब स्टार्ट करनी कैसे है।
क्योंकि यार अगर हम जैसे आते हैं या हमारा कोई रिलेटिव है या नहीं भी, हम थोड़ा कंसर्न होता है कि यार कैसे क्या होगा, क्या नहीं होगा तो मेन प्रॉब्लम होती है। तो डरना नहीं है, घबराना नहीं है यार, जॉब ईजिली मिल जाती है, थोड़ा टाइम लगता है और थोड़ा टाइम लगना भी चाहिए, आपको पूरा पेशेंस से हर चीज़ देखनी चाहिए। मेन कंसर्न है आपको रेंट और ग्रोसरी, तो उसके लिए आप क्या करो, आपको बहुत सारी वीडियोस मिल जाएंगी यूके में जॉब करो, क्या करो, कैसे करनी, क्या नहीं करनी, आप देख सकते हो भी। बट मैंने जो समझा अपने experience से, मेरे को ये है, अगर आप student, international student है और आप आ रहे हो और आपको खर्चा निकालना है अपना, तो आप स्टार्ट करो मेन फर्स्ट, जैसे कि आप आते हो लंदन, बर्मिंघम, मैनचेस्टर, इन भी किसी भी सिटी में आते हो तो जॉब फाइंड करना ईजी है। और आप एजेंसी के पास रजिस्टर हो, जो भी लोकल एजेंसीज होती हैं उनके पास जाओ और आपको ईजिली हेल्प करेंगी। आपको फर्स्ट वीक में नहीं तो सेकंड वीक में ऑब्वियसली आपको ट्वेंटी आवर जो आपकी लिमिट है आपको काम करने के लिए एक वेयर हाउस या ये यहाँ कहीं आपको बड़े ईजिली जॉब मिल जाएगी। और जैसे कि वेयर हाउस के बता रहा हूँ, वेयर हाउस में पे रेट भी अच्छा होता है। मैं और मेरे कुछ फ्रेंड्स भी हैं जो वेयर हाउस में जॉब करते हैं। इनिशियली आपका बेसिक स्टार्ट होता है नाइन पॉइंट फाइव फाइव से और अप टू टेन जाता है, अप टू थर्टीन। और मेरे फ्रेंड्स कुछ ऐसे भी हैं जो फोर्टीन फिफ्टीन भी कमा रहे हैं अमेजोन वेयर हाउस में। तो वो अलग चीज़ है, मतलब आपको थोड़ा टाइम लगता है वो चीज़ होगा। बट जैसे ही आप आ रहे हो, किसी पे डिपेंड नहीं होना, जैसे कि कोई फ्रेंड है, फैमिली मेम्बर है, ऑब्वियसली यार यहाँ की सबकी लाइफ बहुत बिजी है। अगर आपकी कोई इतनी हेल्प कर रहा है, आपको एयरपोर्ट पे लेने आ रहा है, आपको रूम दिलवा रहा है, वो दे रहा है सब कुछ, तो फिर भी आप किसी पे डिपेंड नहीं हो सकते। तो डिपेंड नहीं होना किसी पे, आपको जाना है एजेंसी में रजिस्टर करना है और जॉब ढूंढनी है। मैंने कई वीडियोस देखी हैं, वो बोलते हैं अपना सीवी ले आओ, दुकानों में दो। चलो होता होगा यार, वैसे भी मेरे को, मेरा पर्सनल experience है, मेरे फ्रेंड्स ने बहुत जगह दिया, किसी कोई रिप्लाई नहीं करता, कोई फ़ोन नहीं करता। आपका जो सीवी है यहाँ से प्रिंट आउट निकाल लोगे, वो आपको ट्वेंटी या थर्टी पेनी का पड़ता है, पेंस का, तो वो थोड़ा एक्सपेंसिव है, तो आपका वो मैं रिकमेंड नहीं करूँगा। आप लोकली जाओ, अपना फ़ोन नंबर देकर आओ, नाम देकर आओ, और उनका व्हाट्सएप पे या मेल आईडी पे अपना रिज्यूम आप ड्रॉप कर सकते हो, तो वो ज़्यादा कन्वीनियंट है, जाकि आप अपना हार्ड कॉपी ले जाओ, और वो सही नहीं लगता मेरे को। और इतना मुश्किल नहीं है, आप एजेंसी में रजिस्टर कराओगे और इतने में आपको क्या पता अच्छा, जैसे मैकडी है, सबवे है, रॉयल मेल है, वो काफ़ी अच्छा पे रेट है और उसका काफ़ी अच्छा स्कोप है। और स्टूडेंट्स जो कि लाइक नर्सिंग वगैरह में है, तो एनएचएस बहुत जॉब्स प्रोवाइड करता है। मेरे कुछ फ्रेंड्स भी हैं, हो सके तो मैं उनका इंटरव्यू भी लूँगा। मेरे फ्रेंड्स जस्ट ईट में भी हैं, एनएचएस में भी हैं, तो हर जगह मेरा थोड़ा जैसे मेरे को experience हो रहा है, थोड़ा मेरे लिंक बन रहे हैं, तो मैं सबका experience शेयर करूँगा। तो उसके लिए प्लीज़ आप सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को और वीडियो को पूरा देखें। जैसे कि मैं बता रहा था एनएचएस में, और एनएचएस में ये भी आपको ट्वेंटी आवर फुल मिलते हैं और उसके बाद स्पॉन्सरशिप, क्योंकि कंसर्न student का ये है आफ्टर अगर आप कंप्लीट करो अपनी डिग्री, उसके बाद स्पॉन्सर मिल रहा है, पीएसडब्ल्यू मिल रहा है, तो भाई ऐसे अगर आप एन एच एस में करते हो एन एच एस आपको नाइन्टी परसेंट तो मेरे जो फ्रेंड्स हैं, जितना मैंने सुना है या देखा भी है स्पॉन्सरशिप हंड्रेड परसेंट मतलब नाइन्टी परसेंट मिल जाती है। तो ईजी है स्पॉन्सरशिप उसमें। बाकी सेक्टर में भी ईजी है, मेरे इतने लिंक है नहीं अभी। मैं भी अभी जैसे मेरी डिग्री कंप्लीट होगी चार पाँच महीने में, मैं इंटर्नशिप में जाऊंगा तो उस हिसाब से लोगों से मिलूंगा तो मैं अपना experience ऑब्वियसली शेयर करूंगा कि कैसे आप मार्केटिंग में या अगर आप मेरे कुछ फ्रेंड्स जो इंजीनियरिंग भी कर रहे हैं IT sector में भी हैं तो किस सेक्टर में ज़्यादा ग्रोथ है और कौन सा कोर्स बेटर रहेगा आपके फ्यूचर के लिए। तो सब पे मैं वीडियोस बनाऊंगा। तो टोटल जॉब्स है इंडीड है, वो सब मैं बता चुका। और एक है इंडीड फ्लेक्स इंडीड फ्लेक्स भी अच्छा प्लेटफॉर्म है आपको अपने मतलब शेयर करने के लिए। उसमें आपको एक ऑप्शन देगा, आपसे पूछेगा कि आप कौन कौन से काम कर सकते हैं और आपको आपकी प्रोफाइल बना देगा। तो उसके अकॉर्डिंगली आपको लोग कांटेक्ट करेंगे और वो मेरे हिसाब से स्टूडेंट्स को ज़्यादा पता नहीं है अभी। तो वो भी एक ईजी ऑप्शन है मेरे लिए, मैं भी खुद ट्राई करता हूँ क्योंकि अभी जैसे कि आप देख सकते हैं डार्क सर्कल पड़ रहे हैं, मैं भी नाइट शिफ्ट करता हूँ वेयर हाउस वगैरह में। तो ट्वेंटी आवर करता हूँ दैट्स इनफ फॉर मी मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है। बाकी अगर ज़्यादा करना है किसी को तो ऑब्वियसली जैसे हमारी लाइक ऑफ मिलता है मंथ सेमेस्टर के बाद दो महीने का, चार महीने का, आपके कोर्स पे डिपेंड करता है, आपकी यूनिवर्सिटी पे डिपेंड करता है तो उसमें आपको फुल लिमिट मिलती है। लाइक आप फुल वर्क कर सकते हो फोर्टी आवर्स और जितना भी आपके मतलब आप करना चाहते हो तो कर सकते हो, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो उसमें आप अच्छे पैसे बना सकते हो और फीस वगैरह भी निकाल सकते हो ईजिली तो यार मैं वीडियो ज़्यादा लंबी खींचूंगा नहीं, मेरे को ये है कि आपको जितनी नॉलेज मैं दे सकता हूँ, जितने मेरे को अपना experience शेयर करूँ पर्सनल जो आपके हेल्प हो तो वो मैं करना चाहता हूँ। अगर आपको प्लीज़ मेरा कंटेंट समझ आ रहा है और सही लग रहा है, आपको लगता है कि हाँ भाई हेल्पफुल है, तो आगे शेयर करो और मेरे चैनल को सब्सक्राइब एंड थोड़ा सपोर्ट करो। तो थोड़ा मैं ज़्यादा एक्टिव हूँ अपना यूट्यूब पे तो और मैं और वीडियोस बनाऊँ जैसे कि मैंने स्टार्टिंग बताया था। और अगर आप अब तक वीडियो देख रहे हैं तो thank you so much for watching this video and please support करिए।